और 2014 में आपने मुझे बिठाया, एक बड़े बड़े नामदारों को जेल के दरवाजे तक ले गया। 19 में बिठा दीजिए, अंदर कर दूंगा।
नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज नेटवर्क और आप सभी का स्वागत है। ये बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स का मैदान है जहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अब से कुछ देर पहले एक बड़ी रैली को संबोधित किया। शिवसेना, बीजेपी और आरपीआई अठावले गुट की जो युति है उसके द्वारा आयोजित की गई थी ये रैली। और इस रैली में प्रधानमंत्री ने मिडिल क्लास को छूने का प्रयास किया। प्रधानमंत्री ने मिडिल क्लास का धन्यवाद किया कि वो जो ईमानदारी के साथ टैक्स देते हैं उसी की बदौलत किस तरीके से देश में जो ढांचागत सुविधाओं का विस्तार हो रहा है। उन्होंने मुंबई करों की जो समस्याएं हैं उनका भी उल्लेख किया और कहा कि उनकी जो अधिकतर समस्याएं परिवहन से जुड़ी थी उसको समाधान करने का प्रयास किया गया। प्रधानमंत्री ने सीधा-सीधा कांग्रेस पर भी निशाना साधा और एक देश को आश्वस्त भी किया। उन्होंने कहा कि आपने मुझे पाँच साल बिठाया था, मैंने जिन लोगों ने घोटाले किए उनको जेल के चौखट तक लाकर खड़ा, खड़ा कर दिया है, आप मुझे एक बार फिर बिठाइए, मैं इनको अंदर कर दूंगा। इसके अलावा आतंकवाद का मुद्दा हो, चाहे जो सरकारी योजनाएं जो मोदी सरकार की उपलब्धियां हैं उनकी बात हो, प्रधानमंत्री ने कई विस्तार से इन सबका जिक्र किया। आइए आपको दिखाते हैं प्रधानमंत्री के भाषण की मुख्य बातें।
ये ताकत है इस देश की। ये मिडिल क्लास और ईमानदार टैक्स पेयर का ही योगदान है कि देश के हर बेघर को 2022 तक पक्का घर देने का संकल्प हम ले सके हैं। साथियों, ये मिडिल क्लास और ईमानदार टैक्स पेयर का योगदान ही है कि आज दो गुनी गति से देश में इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्माण हो रहा है। भाइयों और बहनों, ये मिडिल क्लास ये काम आज से नहीं बल्कि दशकों से निरंतर करता आ रहा है। लेकिन देश की सबसे पुरानी पार्टी, जिसको सबसे अधिक अवसर देश की जनता ने दिया है, वो क्या कह रहे हैं? ऑन रिकॉर्ड कह रहे हैं। और मैं मुंबई के माध्यम से देश के मिडिल क्लास को आग्रहपूर्वक ये बात पर गंभीरता से सोचने के लिए बताना चाहता हूं। अधिकृत रूप से कांग्रेस के जिम्मेवार व्यक्ति कहते हैं कि मिडिल क्लास बहुत सेल्फिश होता है, लालची होता है।
मैंने मिडिल क्लास देश के लिए क्या कर रहा है उसका कुछ सैंपल आपके सामने रखा है। मैं गर्व करता हूं मेरे देश के अंदर आज देश को चलाने की ताकत मिडिल क्लास का जो बल्क बढ़ रहा है उसके कारण है। और कांग्रेस पार्टी आपको सेल्फिश कहे, लालची कहे, ये आपका अपमान है कि नहीं है जी? करप्शन, टैक्स हाई और महंगाई, जब भी कांग्रेस की सरकारें आई हैं सिर्फ यही तीन चीजें होती हैं जो तेजी से बढ़ती है। भाइयों और बहनों, हमारी नीति कांग्रेस के तौर तरीकों से ठीक 180 डिग्री अलग है। बीते पांच वर्ष में आपने अनुभव किया है, करप्शन की खबरें अखबार से गायब हो गई। करप्शन को रोकने के लिए एक के बाद एक कड़े कदम उठाए गए, जिसके कारण कुछ लोग जेल पहुंच गए हैं और कुछ लोग बेल पर घूम रहे हैं। और 2014 में आपने मुझे बिठाया, ये बड़े-बड़े नामदारों को जेल के दरवाजे तक ले गया हूं। 19 में बिठा दीजिए, अंदर कर दूंगा। साथियों, मैं छत्रपति शिवाजी महाराज का मावला हूं, मावला। अब हम आतंकियों को घर में घुस करके मारेंगे और ये हमने डंके की चोट पर कह दिया है और करके भी दिखाया है। आतंकी हमले के बाद गृह मंत्री और मुख्यमंत्री बदलने वाले कल्चर को हमने बदल दिया है। इतना ही नहीं साथियों, याद करिए जब लोकसभा चुनाव के दौरान आईपीएल के मैच कराने से कांग्रेस की सरकार ने हाथ खड़े कर दिए थे, याद है 2009 में, 2014 में। ये हमारे सुरक्षा बलों पर, हमारी एजेंसियों के सामर्थ्य पर ये कांग्रेस का अविश्वास था। अब आज की परिस्थिति देखिए, कुछ दिन पहले ही नवरात्रि बीती, शक्ति की पूजा चारों तरफ हो रही थी, धाम धूम से देश ने रामनवमी मनाई, बढ़ चढ़ करके लोगों ने हनुमान जयंती मनाई। अब 1 मई को महाराष्ट्र और गुजरात का स्थापना दिवस का समारोह होंगे, पवित्र रमजान की तैयारियां चल रही हैं और इन सबके बीच लोकसभा का चुनाव भी चल रहा है और आन बान शान के साथ आईपीएल भी चल रहा है। जरा कोई पूछो तो, पुलिस तो वही है भाई। ये मोदी में क्या दम है कि सब कुछ आराम से चल रहा है और तुम क्या करते थे? नहीं, चुनाव है, पुलिस काम में है, आईपीएल खेलेंगे, कुछ हो जाएगा तो जाओ अफ्रीका जाके खेलो। और फिर हमको पूछते मोदी तुमने क्या किया? आपको क्या लगता है भाई? दशकों से मांग रही थी जो हमारे पुलिसकर्मी अपना दायित्व निभाते हुए अपना जीवन दांव पर लगा देते हैं, शहीद हो जाते हैं, उनकी स्मृति में एक मेमोरियल होना चाहिए। पुलिस शहीद पुलिसों की स्मृति में एक नेशनल मेमोरियल होना चाहिए। और देश को पता तक नहीं है, लोग बताते भी नहीं है। देश आजाद होने के बाद हम आए दिन पुलिस वालों को आलोचना करने की फैशन हो गई है। कुछ भी हो पुलिस से भिड़ जाते हैं, पुलिस को बदनाम करते हैं। कभी सोचा है होली हो दिवाली हो वो वहां खड़ा है, राखी हो वो वहां खड़ा है, घर में कोई बीमार है वो वहां खड़ा है, बारिश हो धूप हो ठंड हो वो खड़ा है। लेकिन एक ऐसा माहौल बना दिया गया है जो मर्जी पड़े पुलिस जरे पंचिंग बैग है, मारते चलो, जो भी कहना है कहते चलो। भाइयों बहनों, बहुत कम लोगों को मालूम होगा, हमारे देश में लोगों की सेवा करते करते 33,000 पुलिसों ने शहादत की है। 33,000। इन पुलिसों के नाम पर जोर से ताली बजाओ दोस्तों।
तैंतीस हजार पुलिस के जवान हम लोगों के लिए मरे, शहीद हुए, और ये कांग्रेस ने कभी उनके मान सम्मान की परवाह नहीं की। भाइयों, हमारे सुरक्षा बल मांग करते रहे, पुलिस मांग करती रही, नहीं सुना। ये चौकीदार की सरकार आई। आज दिल्ली में शानदार, जानदार देश की नई पीढ़ी को प्रेरणा देने वाला पुलिस का मेमोरियल खड़ा कर दिया। दोस्तों, 2014 में जो चुनाव हुआ, आजादी के बाद जितने चुनाव हुए उसमें कांग्रेस को कम से कम सीटें अगर मिली है तो 2014 में मिली 44। लीडर ऑफ the opposition भी नहीं बन पाए। और 2019 के चुनाव की विशेषता यह है कि आजादी के बाद जब से चुनाव शुरू हुए, ये चुनाव ऐसा है जिसमें कांग्रेस पार्टी सबसे कम सीटें चुनाव में लड़ रही है। यानी 14 सबसे कम जीतने का रिकॉर्ड, 19 सबसे कम लड़ने का रिकॉर्ड। अब ये कहीं नजर नहीं आ रहे हैं और उनको लगता है कि टीवी पे फोटो आ गई, अखबार में चेहरा चमक गया तो देश का मतदाता वोट दे देता है क्या? भाइयों बहनों, दुनिया में भारत के लिए बहुत बड़ा अवसर है, जबकि कांग्रेस की पूरी राजनीति और रणनीति अतीत की यादों पर टिकी हुई है और इसलिए कांग्रेस अब कंफ्यूजन का दूसरा नाम हो गई है। इनको लगता है कि आज की डिजिटल जनरेशन अभी भी यही सोचते हैं कि आज जब वो जिंदगी मोबाइल फोन में जी सकता है, डिजिटल जनरेशन है, लेकिन उनके दिमाग में राजा राजकुमार टाइप के जो वंशवाद में इंटरेस्टेड है, वही सोच पड़ी हुई है। वो ये समझने को ही तैयार नहीं है कि दुनिया बदल चुकी है, दौर बदल गया है।
और ये भी समझ लें, इस प्रकार की चालाकियां करने वाले नेता लोग जो है, लोगों की आंख में धूल झोंकने वाले लोग हैं, ये भी समझ लें, अब आपकी मिस्ट्री, अब आपकी मिस्ट्री नहीं, सपनों और आकांक्षाओं की केमिस्ट्री काम कर रही है।